नमस्ते दोस्तों, आज मेरे लिए और मुझ जैसे सभी साहित्य अनुरागियों के लिए बहुत ही विशेष दिन है. दोस्तों, आज राष्ट्रकवि ramdhari singh dinkar जी का जन्मदिन है. bhavmanjari साहित्यिक मंच की तरफ से मैं gayatri kaushal उन्हें उनकी पावन जयंती पर शत शत नमन करती हूँ. दोस्तों, हिंदी के सुविख्यात कवि ramdhari singh dinkar का जन्म 23 सितंबर 1908 में सिमरिया जिला मुंगेर बिहार में एक सामान्य किसान रवि सिंह और उनकी पत्नी मनरूप देवी के पुत्र के रूप में हुआ था. दिनकर के पिता एक साधारण किसान थे और दिनकर मात्र 2 वर्ष के थे जब उनके पिताजी का देहावसान हो गया. परिणामतः दिनकर और उनके भाई बहनों का पालन पोषण उनकी विधवा माता ने किया. तो दिनकर का बचपन बहुत अभाव में बीता और देहात में ही बीता. देहात में दूर दूर तक फैले खेतों की हरियाली, बांसों के झुरमुट, आमों के बगीचे और कांस के विस्तार थे और प्रकृति की इसी सुषमा का प्रभाव दिनकर के मन में बस गया. पर शायद इसीलिए वास्तविक जीवन की कठोरताओं का भी उनके ऊपर बहुत गहरा प्रभाव पड़ा. संस्कृत के एक पंडित के पास अपनी प्रारंभिक शिक्षा प्रारंभ करते हुए दिनकर जी ने गांव के प्राथमिक विद्यालय से ही प्राथमिक शिक्षा प्राप्त की और निकटवर्ती बोरो नामक ग्राम में राष्ट्रीय मिडिल स्कूल, जो कि सरकारी शिक्षा व्यवस्था के विरोध में खोला गया था, वहां प्रवेश प्राप्त किया. यहीं से इनके मनोमस्तिष्क में राष्ट्रीयता की भावना का विकास होने लगा था. हाई स्कूल की शिक्षा इन्होंने मोकामा घाट हाई स्कूल से प्राप्त की और इसी बीच इनका विवाह भी हो चुका था और ये एक पुत्र के पिता भी बन चुके थे. 1928 में मैट्रिक के बाद दिनकर ने पटना विश्वविद्यालय से 1932 में इतिहास में बीए ऑनर्स किया. पटना विश्वविद्यालय से बीए ऑनर्स करने के बाद अगले ही वर्ष एक स्कूल में प्रधानाध्यापक के रूप में इन्हें नियुक्त कर दिया गया. पर 1934 में बिहार सरकार के अधीन इन्होंने सब रजिस्ट्रार का पद स्वीकार कर लिया और लगभग 9 वर्षों तक ये उसी पद पर बने रहे. उनका समूचा कार्यकाल बिहार के देहातों में बीता और जीवन का जो पीड़ित रूप इन्होंने बचपन में देखा था, उसका और भी तीखा रूप इनके मन को मथ गया. फिर तो ज्वार उभरा और रेणुका, हुंकार, रसवंती द्वंद्व गीत रचे गए. रेणुका और हुंकार की कुछ रचनाएं यहाँ वहाँ प्रकाश में आई और अंग्रेज प्रशासकों को ये समझते देर न लगी कि वे एक गलत आदमी को अपने तंत्र का अंग बना बैठे हैं. और फिर क्या था, दिनकर जी की फाइल तैयार होने लगी. बात बात पर कैफियत तलब होती, चेतावनियां मिला करती थी. 4 वर्ष में 22 बार उनका तबादला किया गया.
1947 में जब देश स्वाधीन हुआ तब वह बिहार विश्वविद्यालय में हिंदी के प्राध्यापक और विभागाध्यक्ष नियुक्त होकर मुजफ्फरपुर पहुंचे। 1952 में जब भारत की प्रथम संसद का निर्माण हुआ तो उन्हें राज्यसभा का सदस्य चुना गया और वो दिल्ली आ गए. दिनकर 12 वर्ष तक संसद के सदस्य रहे. बाद में सन 1964 से 65 तक भागलपुर विश्वविद्यालय का कुलपति नियुक्त किया गया, लेकिन अगले ही वर्ष भारत सरकार ने उन्हें 1965 से 71 तक अपना हिंदी सलाहकार नियुक्त कर दिया और वो फिर से दिल्ली लौट आए. दिनकर के पहले तीन काव्य संग्रह रेणुका 1935 में, हुंकार 1938 में और रसवंती 1939 में आया, जो उनके आरंभिक आत्ममंथन के युग की रचनाएं हैं. इनमें दिनकर का कवि अपने व्यक्तिपरक सौंदर्यान्वेषी मन और सामाजिक चेतना से उत्तम बुद्धि के परस्पर संघर्ष का तटस्थ दृष्टा नहीं, दोनों के बीच से कोई राह निकालने की चेष्टा में संलग्न साधक के रूप में मिलता है. इन मुक्तक काव्य संग्रहों के अतिरिक्त दिनकर ने अनेक प्रबंध काव्यों की रचना भी की है, जिनमें 1946 में कुरुक्षेत्र, 1952 में रश्मि रथी, 1961 में उर्वशी प्रमुख हैं. कुरुक्षेत्र में महाभारत के शांति पर्व के मूल कथानक का ढांचा लेकर दिनकर ने युद्ध और शांति के विशद, गंभीर और महत्वपूर्ण विषय पर अपने विचार भीष्म और युधिष्ठिर के संलाप के रूप में प्रस्तुत किए हैं. दिनकर के काव्य में विचार तत्व इस तरह पहले कभी उभर कर सामने नहीं आया था. कुरुक्षेत्र के बाद उनके नवीनतम काव्य उर्वशी में फिर हमें विचार तत्व की प्रधानता मिलती है. साहसपूर्वक गांधीवादी अहिंसा की आलोचना करने वाले कुरुक्षेत्र का हिंदी जगत में यथेष्ट आदर हुआ. उर्वशी, जिसे कवि ने स्वयं कामाध्याय की उपाधि प्रदान की है, दिनकर की कविता को एक और नए शिखर पर पहुंचा देता है. भले ही वो सर्वोच्च शिखर ना हो, दिनकर के कृतित्व की गिरिक श्रेणी का एक सर्वथा नवीन शिखर तो है ही. 1955 में नील कुसुम दिनकर के काव्य में एक मोड़ बनकर आया. यहाँ वो काव्यात्मक प्रयोगशीलता के प्रति आस्थावान हैं. स्वयं प्रयोगशील कवियों को अजमाल पहनाने और राह पर फूल बिछाने की आकांक्षा उसे विह्वल कर देती है. नीलकुसुम ने नियंत्रण और गहराइयों में बैठने की प्रवृत्ति की सूचना दी. 6 वर्ष बाद उर्वशी प्रकाशित हुई. हिंदी साहित्य संसार में एक और जहां उसकी कटु आलोचना हुई और दूसरी ओर मुक्त कंठ से प्रशंसा भी हुई. धीरे धीरे स्थिति सामान्य हुई. इस काव्य नाटक को दिनकर की कवि प्रतिभा का चमत्कार माना गया. कवि ने इस वैदिक मिथक के माध्यम से देवता व मनुष्य, स्वर्ग व पृथ्वी, अप्सरा व लक्ष्मी, काम और अध्यात्म के संबंधों का अद्भुत विश्लेषण किया है. रे रोक युधिष्ठिर को न यहाँ, रे रोक युधिष्ठिर को न यहाँ, जाने दे उनको स्वर्ग धीर, पर फिरा हमें गांडीव गदा, लौटा दे अर्जुन भीम वीर.
और फिर क्षमा शोभती उस भुजंग को जिसके पास गरल हो, उसको क्या जो दंतहीन विषहीन विनीत सरल हो. ये कुरुक्षेत्र से पंक्तियां. मैत्री की राह बताने को सबको सुमार्ग पर लाने को, मैत्री की राह बताने को सबको सुमार्ग पर लाने को, दुर्योधन को समझाने को, भीषण विध्वंस बचाने को, भगवान हस्तिनापुर आए, पांडव का संदेशा लाए. रश्मि रथी. दोस्तों, राष्ट्रकवि ramdhari singh dinkar ने हिंदी साहित्य में न सिर्फ वीर रस के काव्य को एक नई ऊंचाई दी, बल्कि अपनी रचनाओं के माध्यम से राष्ट्रीय चेतना का भी सृजन किया. मातृभाषा हिंदी के सपूत उपासक राष्ट्रकवि ramdhari singh dinkar को आज उनकी जयंती पर स्मरण करते हुए सादर नमन करती हूँ. बहुत बहुत धन्यवाद.